मैं हूँ आपके साथ शैलेंद्र पांडे। नवरात्रि का पावन समय चल रहा है और इस पावन समय में आप बहुत सारे ऐसे काम कर सकते हैं जिन कार्यों से आपको विशेष फायदा हो सकता है। अगर हम यंत्रों की बात करें तो यंत्रों में सबसे शक्तिशाली जो यंत्र है उसका नाम है श्री यंत्र। और श्री यंत्र को स्थापित करने का बहुत अच्छा मौका होता है नवरात्रि, जब आप श्री यंत्र को स्थापित करके विधिवत इसकी पूजा उपासना कर सकते हैं। इसके पहले कि हम यंत्रों की बात करें, आपको बता दें कि यंत्र आखिर होते क्या हैं। देखिए, यंत्र जो है वो एक विशेष प्रकार की सधी हुई ज्यामितीय आकृति है, ज्योमेट्रिकल डायग्राम है। एक विशेष तरीके से ज्योमेट्री का डायग्राम बनाया जाता है, चित्र बनाया जाता है, विशेष तरीके का चित्र होता है, इसे यंत्र कहते हैं। ये मंत्रों का भौतिक स्वरूप है। जो मंत्र आप बोलते हैं वो मंत्र जब शरीर में बना दिया जाता है, आकृति में बना दिया जाता है, तो उसे यंत्र कहते हैं। किसी विशेष मंत्र को या किसी शक्ति को अगर रूप में ढाला जाए, अगर उसका चित्र बनाया जाए तो यंत्र का निर्माण होता है। अगर आप मंत्र का चित्र बनाना चाहें या किसी शक्ति का चित्र बनाना चाहें तो जो चित्र बनेगा उसी को यंत्र कहते हैं। यंत्र में आकृतियों का, रेखाओं का और बिंदुओं का विशेष प्रयोग होता है। यंत्र की आकृति बड़ी इंपॉर्टेंट है, उसकी एक-एक रेखा इंपॉर्टेंट है और यंत्र का हर बिंदु बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। अब अगर आप यंत्र बना रहे हैं या यंत्र का निर्माण कर रहे हैं, एक भी रेखा, आकृति या बिंदु अगर गलत हो जाए तो अर्थ का अनर्थ हो सकता है। यंत्र बहुत फिक्स डायग्राम पे चलते हैं। यंत्र एक तरह से समझिए कि किसी चीज का नक्शा है, एक बिंदु भी अगर गलत हो जाएगा तो आप भटक जाएँगे। यानी यंत्र इतने ताकतवर होते हैं कि उसमें एक भी लकीर अगर टेढ़ी हो गई या एक भी बिंदु अगर ऊपर के बजाय नीचे लग गया तो यंत्र के परिणाम बिल्कुल उल्टे हो जाएँगे, परिणाम भयंकर हो जाएँगे। यंत्र दो तरह के होते हैं बेसिकली, एक होते हैं रेखाओं वाले और आकृतियों वाले, जिसमें चित्र बना होता है, रेखाएँ बहुत सारी होती हैं, जैसे श्री यंत्र, एक यंत्र ये होता है और दूसरा यंत्र होता है अंकों वाला यंत्र, नंबर वाला यंत्र, कि आपने नौ खाने बनाए और सब में एक एक नंबर लिख दिया।
आकृति वाले जो यंत्र होते हैं वो ज्यादा ताकतवर होते हैं। जिन यंत्रों में चित्र बना हुआ होता है वो बहुत ज्यादा स्ट्रांग होते हैं, बहुत ज्यादा ताकतवर होते हैं। अंकों वाले जो यंत्र हैं वो थोड़े कम ताकतवर होते हैं, लेकिन ताकत उनके अंदर भी काफी होती है। तो यंत्र जो है वो बड़ी शक्तिशाली चीज है और अगर सही तरीके से सोच समझकर सही मुहूर्त में उसे बनाया गया है और सही समय पर उसका प्रयोग किया जाए तो यंत्र बहुत कुछ चमत्कार पैदा कर सकते हैं जिंदगी में, अगर आप उसको समझें तो। अब हम आते हैं श्री यंत्र पर। श्री यंत्र की महिमा क्या है? हम यंत्रों की बात कर रहे हैं तो उसमें अब ये जान लेते हैं कि श्री यंत्र इतना ताकतवर क्यों है, इसकी महिमा क्या है भाई। देखिए, श्री यंत्र की जो सिद्धि है वो भगवान शंकराचार्य ने की थी। आदि गुरु शंकराचार्य ने श्री यंत्र का निर्माण किया था और इसकी सिद्धि भी की थी। दुनिया में सबसे ज्यादा प्रसिद्ध और सबसे ज्यादा ताकतवर यंत्र अगर कोई है तो वो श्री यंत्र है। हालांकि लोग इसको धन का प्रतीक मानते हैं, लोग ऐसा मानते हैं कि श्री यंत्र के प्रयोग से धन मिलता है, लेकिन श्री यंत्र धन के अलावा शक्ति और सिद्धियां भी प्रदान करता है। श्री यंत्र इतना ताकतवर है कि धन तो दे ही सकता है, उसके अलावा आपको चमत्कारी शक्तियां दे सकता है और आपको बहुत सारी सिद्धियां दे सकता है अगर आप श्री यंत्र के बारे में जानते हैं तो। श्री यंत्र का सही प्रयोग अगर किया जाए तो इससे संपन्नता, समृद्धि और एकाग्रता की प्राप्ति होती है। इसके सही प्रयोग से हर तरह की दरिद्रता दूर की जा सकती है। अगर आप श्री यंत्र का सही प्रयोग जानें तो इसके सही प्रयोग से हर तरह की गरीबी को, हर तरह की दरिद्रता को मिटा सकते हैं। ये बहुत सारे तरीकों का होता है। श्री यंत्र केवल एक तरीके का नहीं होता, बहुत सारे तरीकों के श्री यंत्र बनते हैं, जैसे समतल, उभरा हुआ श्री यंत्र, पिरामिड वाला श्री यंत्र, बहुत सारे तरीके के श्री यंत्र पाए जाते हैं।